साल दोहजार तेईस में तुर्किये में आए भुकम ने ऐसी तबाही मचाई कि कुद्रत का रौदर रूप देखकर दुनिया कांप उठी उची उची इमारते ताश के पत्तों की तरह जमिदोंस हो रही थी शहर के शहर खंधर में तबदील हो रहे थे हर तरफ ऐसा मलबा बिखरा था मानो कयामत का मंजर हो जमीन के अंदर ऐसी खलवली मची थी कि जमीन के उपर की चीजें तूटे हुए खिलोनों की तरह बिखरी पड़ी थी तूटी इमारतें मलबो में बदल चुके शहर अपनों को खोने का गम बस यही बाकी रह गया था तुर्किये के बाद अभी कुछ दिनों पहले ही नेपाल में भी भुकम ने ऐसी ही तबाही मचाई 150 से जादा लोग की मौत हो चुकी है नेपाल में लगातार साथ दिनों तक बार बार कई बार धर्ती डोलती रही यहां भी कुदरत ने अपना कहर दिखाया था वही तबाही का मंजर वही तूटी बिखरी इमारते मलबो पर मातम मनाते लोग और अब कुछ ऐसी ही तबाही का अंदेशा दुनिया के सबसे ताकतवर मुल के लिए जताया जा रहा है नए नास्त्रे दमस कहे जाने वाले क्रेग हैमिल्टर पारकर ने अमेरिका को लेकर अगले साल के लिए डरावनी भविश्यवानी की है उन्होंने कहा कि प्रकरतिक घटनाओं की वज़े से अमेरिका के अधिकतर हिस्से ब्लैक आउट से गुजरेंगे क्रेग ने अपनी भविश्यवानी में दावा किया है कि 2024 में अमेरिका में कई बड़े भुकम पाएंगे इससे पश्चमी तट पर बहुत कुछ बरबाद होने का अंदेशा है क्रेग ने कहा कि मैं देख रहा हूँ पश्चमी तट तक भारी भुकम और प्रकृतिक घटनाएं होंगे जिससे बहुत कुछ बरबाद होने वाला है उन्होंने कहा कि 2024 में जो होगा वो दिल को दहला कर रख देने वाला होगा बतादे की नास्त्रे दमस फ्रांस के एक सोलवी सदी के भविश्य वक्ता थे जिनकी कई भविश्यवानिया पूरी तरह सच हुई उन्होंने काफी पहले रूस युद की भविश्यवानिय भी कर दी थी प्रकृतिक घटनाओं से संबंदित कई भविश्यवानिया भी सच साबित हो चुकी हैं क्रेक को वर्तमान का नास्त्रे दमस कहा जाता है वो भी भविश्य की कई घटनाओं को लेकर वीडियो के जर्ये चेतामनी देते रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल पर उन्होंने भविश्य की घटनाओं को लेकर कई वीडियो अप्लोड किये हैं हाला कि वो कितनी सच साबित होंगी ये भविश्य में पता चल सकेगा बहर हाल क्रेक दावा करते हैं कि उनकी सारी भविश्य मानिया सच साबित होने वाली हैं